आज हम हलवाई स्टाइल गाजर का हलवा बनाएंगे जो कि मावे के साथ बनाएंगे। इसके लिए हम सबसे पहले मावा बनाएंगे, उसके बाद हम gajar ka halwa बनाएंगे। आप देख सकते हैं हमने जो हलवा बनाया है वो बिल्कुल हलवाई स्टाइल दानेदार हलवा बना है। उसके लिए हम सबसे पहले मावा बनाते हैं। मावा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 2.5 लीटर दूध लिया है। ये गाय का दूध है जिसको कि मैंने गर्म कर लिया है। इसको हमें एक बॉयल आने तक इसे उबाल लेना है स्लो गैस पे। उसके बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और आप देख सकते हैं ऐसे बीच में जो बॉयल आ रहे हैं इस स्टेज पे ला के हमें गैस की फ्लेम को सेम उसी कंडीशन में रहने देना है। अब ना हम फ्लेम को बढ़ाएंगे और ना ही घटाएंगे। अब दूध उबल के हमारा बाहर नहीं आएगा। इसको हमें ऐसे बीच बीच में हिलाते हुए पका लेना है जिससे कि हमारा एकदम दानेदार मावा बनके तैयार होगा। आपको बीच बीच में हिलाते रहना है और साइड की बॉर्डर से भी मलाई को निकालते रहना है जिससे कि वो ज्यादा चिपके नहीं। आप देख सकते हैं दाना उठना शुरू हो गया है मावे का। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है, ये उबल के बिल्कुल भी बाहर नहीं जाएगा। यदि आपने स्लो गैस पे मावा बनाया तो वो मावा ज़्यादा अच्छा नहीं बनेगा और टाइम भी ज़्यादा लगेगा। आप इसको स्पीड पे बनाएंगे तो मावा आपका जल्दी से बनके तैयार हो जाएगा। हम मावे को 30 से 40 मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसको हमें ऐसे बीच बीच में साइड छोड़ते हुए हिलाते रहना है जिससे कि हमारा दूध अच्छे से गाढ़ा और दानेदार बनेगा। यदि स्पीड को कम ज़्यादा किया तो हमारा मावा ज़्यादा अच्छा नहीं बनेगा, चिकना हो जाएगा और नीचे चिपकेगा भी। इसलिए ना हम स्लो करेंगे गैस को, ना ही फुल करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है, बिल्कुल मावा बनने की स्टेज पे आ गया है। हमको ऐसे कंटिन्यू अब हिलाते रहना है जिससे कि ये नीचे चिपकेगा नहीं। इस स्टेज पे लाके भी हमें गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है, स्लो नहीं करना है। आप देख सकते हैं अच्छे से मावा बन के तैयार हो चुका है। अब इसको हम चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए हम थोड़ा सा मावा हाथ में लेंगे और इसका एक बॉल बना के देखेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी हाथ में चिपक नहीं रहा और यदि हाथ में हम उसको रोल करेंगे तो आपको फिंगर पे थोड़ा शाइनिंग दिख रहा है जो कि मावे में से घी निकला रहता है उसका होता है। तो ये उसकी पहचान है कि हमारा मावा प्रॉपर बनके तैयार हो चुका है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे।
इसके बाद हम gajar लेंगे। मैंने यहाँ पर 2 किलो gajar लिए हैं। हमें बिल्कुल लाल gajar लेने हैं और मीडियम थिक gajar लेने हैं, ज़्यादा मोटे gajar हम नहीं लेंगे। gajar को मैंने अच्छे से धो लिया है और ड्राई कर लिया है। अब इसके बाद हम gajar को छील लेंगे। सारे gajar हमने छील के अलग कर लिए हैं। अब gajar को हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। हमें gajar को घुमाते हुए ग्रेट करना है, जिससे कि उसका वाइट पार्ट ना ग्रेट हो और वो रोल करते हुए रेड रेड पार्ट ही हमारा अच्छे से ग्रेट हो। आप देख सकते हैं मुझे इतना बड़ा लच्छा बनाना है या ग्रेट करना है, बारीक ग्रेट नहीं करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने सारे gajar को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। मैंने जो वाइट पार्ट साइड में निकाला है उसका वजन और छिलकों का वजन मैंने माइनस कर लिया है। ये टोटल 1.25 किलो gajar का ग्रेट निकला है। आप इसके अकॉर्डिंग ही उसमें दूध डालेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही हम इसमें चीनी या शक्कर डालेंगे। अब यहाँ पर मैंने चीनी ली है, दूध लिया है और मावा लिया है और ग्रेट किया हुआ gajar लिया है। चीनी मैंने यहाँ पर 1 कप ली है। मेजरिंग कप से 250 ml के कप से 1 कप मैंने चीनी ली है और मावा लिया है जो कि मैंने बना के अभी ठंडा कर लिया है, वो मावा है। और 500 ml ही हम इसमें दूध डालेंगे। अब हम एक हैवी बॉटम कढ़ाई लेंगे और उसमें 2 बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। घी हमारा अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम ग्रेट किया हुआ gajar डालेंगे। अब इसको हम अच्छे से हिला लेंगे और इसको हमें 5 से 6 मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है, जिससे कि gajar घी के साथ अच्छे से सौटे हो जाएगी और उसका जो एक्स्ट्रा पानी निकलता है वो पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा। तब तक हमें इसको पका लेना है। gajar के हलवे को बनाने के लिए आपको इतना ध्यान रखना है कि हमने यदि 2 किलो gajar ली है तो उसका छिलकों का वजन और बीज के हिस्से का वजन हमें हमेशा माइनस करके ही उसमें दूध और शक्कर ऐड करना है। यदि आपने 2 किलो के हिसाब से ऐड किया तो वो ज़्यादा हो जाएगा। अब इसमें हम 500 ml दूध ऐड करेंगे।
और 2 बड़े चम्मच हम मलाई डालेंगे। ये होममेड मलाई है जो कि मैंने इसमें ऐड किया है। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमें अच्छे से पका लेना है जब तक कि ये दूध और मलाई gajar के साथ अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए या पक ना जाए, तब तक हमें इसे पका लेना है। इसको हम बीच-बीच में हिलाते रहेंगे जिससे कि ये नीचे चिपकेगा नहीं। जब तक ये अच्छे से पकता है तब तक हम जो हमने मावा बनाया था उसको हम छन्नी की मदद से या ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेते हैं। मावे को हमें ऐसे ग्रेट करके ही यूज करना है जिससे कि उसका दाना खिला खिला रहेगा। आप देख सकते हैं मैंने मावे को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। ये एकदम दानेदार खिला खिला हो गया है जो कि हम gajar के हलवे में डालेंगे। आप देख सकते हैं हमारा दूध अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। अब इसमें हम शक्कर ऐड करेंगे या शुगर ऐड करेंगे। अब इसमें हम आधी शक्कर ऐड करेंगे और आधी हम बाद में ऐड करेंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बॉयल आ जाए तब तक इसको हम पका लेंगे। इसको एक बॉयल आने में 3 से 4 मिनट या 5 मिनट तक लग सकते हैं। आप देख सकते हैं शक्कर डालने से इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसमें हम बची हुई शक्कर भी ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पर 1 कप शक्कर ऐड की है। आप अपनी gajar की स्वीटनेस के अकॉर्डिंग और टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हमें अच्छे से पका लेना है जब तक कि शुगर का पानी या शक्कर का पानी थोड़ा सा एब्जॉर्ब ना हो जाए। ये थोड़ा एब्जॉर्ब हो जाए पानी, उसके बाद हम इसमें मावा डालेंगे। मैंने यहाँ पर 300 ग्राम के बराबर मावा डाला है। हम सारा मावा नहीं डालेंगे, थोड़ा मावा बचा के रखेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से हमें अब पका लेना है। आप देख सकते हैं मावा अच्छे से इसके साथ घुल चुका है। अब इसको हमें इतना पकाना है, अच्छे से पूरा दूध और मावा अंदर एब्जॉर्ब हो जाए तब तक हमें इसे अच्छे से पका लेना है। आप देख सकते हैं धीरे धीरे अच्छे से ड्राई होना स्टार्ट हो चुका है। हमें इसको एकदम ड्राई कर लेना है जिससे कि हमारा gajar का हलवा बहुत ही अच्छा बनेगा। आप देख सकते हैं मावे का दाना भी बहुत अच्छे से दिख रहा है। ये बहुत ही अच्छा बनके तैयार हुआ है। अब इसमें हम आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। अब हम एक छोटा पैन लेंगे और उसमें घी ऐड करेंगे। घी ऐड हो जाए उसके बाद हम इसमें कटा हुआ ड्राई फ्रूट डाल देंगे। मैंने ड्राई फ्रूट में बादाम, पिस्ता और काजू को टुकड़ों में काट लिया है और इसको हम घी के साथ अच्छे से सेक लेंगे।
ये अच्छे से सिक जाए उसके बाद हम उसको निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर काजू को भी 2 टुकड़ों में कट करके लिया है, उसको भी हम अच्छे से घी के साथ सेक लेंगे। अब सिके हुए ड्राई फ्रूट को हम गाजर के हलवे में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हम सर्व करेंगे। यहाँ पर मैंने बचे हुए मावे को ऊपर से डाल के सर्व किया है और सिल्वर वर्क लगाया है। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर ऊपर से मावा जरूर से डालें तो इसका टेस्ट बिल्कुल हलवाई जैसा आएगा। आप देख सकते हैं ये हमारा हलवा कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। ये मावेदार हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको ज़रूर से घर पे बनाएं और हमें बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यदि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching and supporting.